सुपरेटी रिजन के वज़े से मैं वीडियो नहीं बना सकता है पास बजा के तो मैं आपको दूर से दिखा देता हूं हेलो तो नमस्कार गाइस कैसे हो आप सबस्वागत है आपका मेरे फिर से एक नए ब्लॉक पर तो जैसा कि आपको मैंने पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था टेगनपूर बीटी सी ग्राउंड का टूर तो आज मैं दिखाऊंगा बीटी सी केंपस का मैं बीडियर आपको दिखाया जाए कि जैसे आपने देखा है कि घर तूट जाने पे आग लग जाती सो अन लोगो जो घर में पसे हैं तो लोग को चैसे बचाया जाए तो उसी के लिए यहांपर ट्रेनिंग लिए जाती है तो गाइज मैं आपको कुछ चीजे दिखाऊंगा तो फिलाल गाइज मैं आपको कुछ दिखाता हूँ यहाँ पर पिछली वीडियो में ग्राउंड की जो वीडियो है उसमें आपको मैंने बताया था कि जहांपे क्लास चलती है क्लास मतलब उनके ट्रीनिंग ही मिल रही है एक सकतो यहां पर जो क्लास चल रही है अगर आपको थोड़ा बहुत दिख रहा हूँ कि आपने देखा मेरा मेरा मेन मकसद और बताए था आपको जैसा कि आप देख रहे हो यह सामने यह यह पूरा टील सेट वाला तो गाइज यह है यह बी आईडियर का ओफिस है तो उस तरफ आपको लाल लाल जो दिख रहा हुआ यह वो है में ओपिस बी आईडियर का आपे गाइज बस कुछ कुछ चीए कुछ समान रखे जाते हैं ले यह है बस ऐसी है मतलब स्टोर रूम स्टोर रूम बोल सकते हो यहां का बी आईडियर का इनकी अभी ट्रेनिंग खतम हो चुकी है आज की और अब फिर से साम को चालू होगी वह अलग ट्रेनिंग होगी अब आप चलते हैं अपन अपनी वीडियो की दरब तो पहले मैं आपको बीडियर का इक गोड दिखाता हूं जिससे आप समझ पाओ जैसे मैंने तो आपने तरफ से कुछ पता दिया और आपको समझ पाओ कि क्या है यह चीज़तों मैं आपको दिखाता हूं तो गाइज यह अब आपको इक बोड दिखाया अब इससे आपन झुड़ा और आगे चलेंगे तो आपको एक बोड और मिलेगा तो फेश्च जैसे की देख सकते हैं एक बोड और होती है यहाँ पर कलास चलती है और यह ट्रेनिंग भी होती है यह बोड है अब यह गका है और आज ही मैंने तो class चलाए जाता है यहाँ पर जिसका है अब गाईज यहाँ से थोड़ा सा और आगे चलेंगे अपन तो मैं आपको दिखाऊंगा जो BIDR का जो main अब अजीब सा लग रहा है वरना यहाँ पर साफ सुत्रा ही रखा जाता है वहर कोई इसमें टूब बैल मत समझ लेना इसमें पता नहीं क्या क्या लोगों ने डर रग दिया अंदर तो मैं अभी नहीं दिखा सकता पहले मैं आपको कुछ सेनेमेटिक सॉट्स दे देता हूँ तो गाइज अब अब चलेंगे अपन इसके थोड़ा पास और मैं इसके बारे मैं आपको थोड़ा से कुछ समझानी की कोसिस करूँगा कि यह चीज है क्या जो यह बने हुए हैं बिल्कुल पूरे जुड़े हुए हैं और कुछ कटे हुए हैं तो यहाँ पर गाए बिचार तो गाइज जैसे कि आपको मैंना भी दिखाया है हैं और यहां पर भी देख सकते हो यहां काटा हुआ है तो गाइज इस में इसको मतलब मसीनों से काटा जाता जो लोहे की मसीने होती है, उनसे सिखाय जाता है कि अगर घर तूटके, अगर कोई फज जाता है, तो उसको कैसे बचाया जाया है, तूटने पर, घर तूटने पर तो आगे चलने की कोशिस करेंगे, सारी चीजे वैसी हैं, जो की सुरुवात में है, यह थोड़ा अजीब सा लगता होगा आपको, पर यह सिर्फ ट्रेनिंग के लिए है, यही चीज और इस तरफ में भी है, यही चीज, जो की ट्रेनिंग के लिए रेडी हो रही है, यहाँ पे नहीं, लेकिन उसी तरफ कुछ ट्रेनिंग चलेंगी, तो अगर हो सके तो मैं आपको दिखानी कोशिश जरू करूँगा, फिलाल जो है, यहाँ पे अभी मैं वो दिखानी कोशिश करता हूँ, जो बिएडिर की जो चीजे होंगी, वो सारी चीजे मैं आपको दिखानी कोशिश करूँगा, बिएडिर का एक मंदर भी है, जो सिव जी का मंदिर है, यहाँ पे जब भी सिवरात्री यहां पर जो लोग बहुत पहले लिप रहे के जा चुके हैं उनके लिए भी है अगर वो देखेंगे तो उनकी पुरानी यादित ताजा हो जाएंगे तो इसलिए मैं बाहर से दिखा देता हूं जो भी है यही है मंदिर और यह चारो तरफ मतलब पाहवान के चित्र बनाए गया है और यह बेएस एफ के अंकल थे जिनने चित्र बनाया था बहुत अच्छे कलाकार थे बहुत अच्छे आठिस्ट थे उनने यह बनाया और उस यहां पर इस तरफ में बनाया गया है उन्हीं अंकल ने बनाया है तो बीडियर की यही कुछ छोटी-छोटी चीजे थी जो मैं आपको दिखा सकता था और जो दिखा सकता था वह मैंने दिखाई जागी हो और जो पुराने लोग अगर इसे देख रहे हो जो यहां रहके और बताना वीडियो कैसी लगी नए लोग है वो लोग अगर देख रहे हो अगली नई वीडियो में तब तक के लिए बाए